एक बार फिर से आपका स्वागत कर दाऊं आपके अपने यूट्यूब चैनल दा फोकस्टेडर में आई होप कि आप काफी अच्छे होंगे लेट सी गाईस यहां पर जानते हैं कोपर के बारे में एलमूनियम के बारे में और इस साथ में आपको कुछ एक लेवल आपको बताने वाला हूँ और यहां पर मैं आपको कुछ चैनल के याने की आप मेरे चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को लाइक शेर जरूर करना गाईस यहां पर मैं आपको डिस्क्लाइमेट देदू फटाफट से यह वीडियो ओनली फो एड्यूकेशनल परपस के दोर बना जारी मैं यहां पर आपको किसी परकार का बाई एंड सेहल के में रिकमेंडिन ना तो कभी करता हूँ और ना यह कभी करूँगा आपके प्रोफिट और लोज किसी दिस्पॉंसिबल्टी है तो गाईस यहां पर मैं अपना ओपने एंड अडवाइज आपको देना चाहूँगा और कितने यहां पर मैं आपको एजल और उपे समझाता कि टाइम फ्रेम पर किस टाइम फ्रेम पर क्या देखना चाहिए किस तरह से बाइंग बनती है क्या लेवल देखने चाहिए आपको तो दोबारा से मैं आपको यहां पर समझाना चाहूँगा अब नेक्स्ट वीक के लिए क्या प्लान करना चाहिए आपको मैटल के अंदर क् करना है कहां पे sell करना चाहिए आपको और कहां पे avoid करना चाहिए trade लेने से बचना चाहिए तो मेरे साथ जूड़ रहेगे दाफ focus trader के साथ में आपको यहां पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो let's see शुरू करते हैं सबसे पहले copper के बारे में तो यह contract है guys 30 September का यानि की अभी contract के expiry में अभी काफी वक्त बचा हुआ है तो इसी expiry में क्या क्या possibility बुनी आईए समझते हैं तो सबसे पहले मैंने आपके सामने जो time frame में है या पर one day का time frame लगा है और one day के time frame के ऊपर आपको यहां पर समझ में आएगा इसली तोर पर कि यहां पर कुछ एक time से अगर यहां पर time frame पर अगर आप one day के time frame पर देखोगे तो कुछ time यहनकी काफी time से एक box के अंदर trade कर रहा था ओपर इसली तोर पर अगर देखा जाए तो यहां पर अभी अच्छा नहीं लग रहा है मुझे looking good नहीं है कि अपसाइड में निकल जाएगा क्योंकि फिर से ऊपर में यहां पर क्या दिया है इवनिंग इस्टार दिया है तो यहां पर मैं अभी possibility नहीं मानता लेकिन फिर हम एक levels को लेकर चल सकते हैं अभी यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर अभी एक box का यहां पर मैंने जो green color का जो box लगा है इसका breakout हुआ है लेकिन यहां पर अच्छे वाला यहां पर breakout नहीं हुआ है अगर हम one day की candle को देख रहे हैं तो यहां पर evening star बनके close हुआ है तो यहां पर थोड़ा sideways and bearish moment रह सकता है sideways किस तरह से रह सकता है अभी हो सकता है कि यहां पर trade line का breakout तो है अगर यहां पर आप देखोगे तो यहां पर trade line का breakout हुआ है breakout के साथ यहां पर breakout confirm breakout नहीं हुआ यहां पर देखें यहां पर बोलता है ना कि यहां पर strongly अगर breakout होता यहां पर यहां पर एक अच्छा साइक candle बना होता उसके उपर और 809 809 के आसपास के उपर closing करता एक भर के अच्छी से candle देता तो हम यहां पर buying की तरफ चलते हैं फिर upside क एक level है जब तक इस level के open नहीं निकलता है को पर तब तक कोपर में buying के बारे में मत सोचेगा वो क्या level होगा बंडे के चार्ट पर यहां पर 809 यानि कि 809 यहां पर 809 का एक अच्छा critical resistance बना हुआ है क्योंकि यहां आप से rejection आ रहा है बार-बार उस चीज़ को यहां पर समझ करता है उपर तो फिर आप जा सकते हैं आप साइड के लिए कहां तक के प्लान करेंगे फिर आप यहां पर 832 एंड उसके बाद में कहां पर 841 यहां पर आप यहां तक के लिए प्लान कर सकते हैं लेकिन यहां पर अच्छी candle close होनी चाहिए 809 810 के उपर है अब यहां पर दे यहां पर यहां पर क्या हुआ है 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 कि यहां पर डाउंसेड में आया अगर हम यहां पर चैनल का अपर देखेंगे एंड डाउन देखेंगे तो यहां पर प्राइज डाउंसेड में है तो यहां पर यहां चैनल की मिडल लाइन के पास मैं जाब के यहां पर प्रेस्टेंस फेस किया है यानि कि यहां पर भी कनफरमेशन नहीं है तो एक्जेक्टली जो मैंने आपको यहां पर यहां पर यहां पर टाइम फ्रेम पर जो लेवल बताया है ना यानि कि 809, 8010 और उसको ब्रेक आउट के कुछ यहां पर प्लान कर सकते हैं फिर यहां पर आपको upside में यह target आपको देखने को मिल सकते हैं तो यह था गईस यहां पर का analysis और यहां पर support की बात करेते हैं कि support क्या है तो अभी बिल्कुल रेजिस्टेंज उन पर खड़ा है यहाँ पे ट्रेट लेना कोई उचित नहीं है डाउन सैड में क्या सपोर्ट बना हुए डाउन सैड में तो काफी बड़ा सपोर्ट नजरा रहा है मुझे अगर मैं यहाँ पर देखूँ सम्थिंगं एराॉंड मुझे यहाँ पे 795 यहाँ पर ऐख अच्छास कहास Two ऐ za support पर देख पा रहे होंगे हैं तो इसको सपोर्ट मानके यहाँ पर वरक कर सकते हैं अब यहाँ पर पटलापट से को यहांप और आपको एक बाट और बोलुगा मैं अल्मोनियम वालो यानि कि जो该ल मुधर में ठेट करना पसंद करते हैं में तेट को चोड़ न मत बने रहे न कहां तक के लिए उने। अल्मोनियमी इब दो 332 दौसो 346 यानि कि 200,342,226 यानि तक के लेवर के बने लिए न अफसाइट के लिए क्यूंकि अब अच्छाहासा है यहाँ पर मुमेंट आएगा क्योंकि यहाँ पर एक चैप्चर करके रखना जिनकी ट्रेड बनी हुई है वह लिए वह रच को करने वाये यहां पर वेट करहें यहां और कहा पर कम करना चाहेंगे तो कहाnd फे उल्ड आपर करना हैauen तो यहां पर करते हैं कि सलंग जोन कहां पर अब यहां पर क्लोजिंग दिया गारेहने 282 के पास में यहां पर किलोजिंग होई है और सपोर्ट के उपर ही किलोजिंग होई है जो कि 227 का support है यहां पर तो यहां पर सेलिंड जूण जूण न पे बनना हुआ है जो आपको एरिया यहां पर नजर आरह रहु है किशिसपि आफ लिन से जोण है तो फिर आपको बहुत ही बड़े लेवल मिलने वाले हैं फिर यहां से फ्रेस बाइंग बनेगा गाईस जो भी फ्रेस बाइंग करेंगे वो 236 के ओपर करें और सश्टिन करने दें फिर यहां से अच्छा कासा मुमेंट मिलेगा आपको 250 उर्पे तक का टार्गेट आपको सपोर्ट है और इस सपोर्ट के टूटने से एल्मूनियम में फिर एक नीचे साइड में एक लेवल ओपन होगा जो कि 207 तक के लिए उपन हो जाएगा G1 up के टाइम पर देखते हैं सब्सक्राइण गाभेन देखते हैं जा1 दोड़ फिरें पर पर अब धूर का सब्सक्राइब ऐब एक या आझित हट यायान कि 229 खेपास में फ्रफल्फ के टाइम पर लेकिन यहां पर एक आपको आपको अगर हम पैटन की बात कर दें तो यहां पे डबलू पैटन आपको क्रेट होगा भीगना गाइस यहां पे अपसेड के लिए आपको 236 के टार्गेट के लिए जाना चाहिए और जो भी यहां से नीचे से बाइंग किया यानि कि 218 के असपास से बाइंग किया है वो जिए प्लान होने वाला है तो जलें गाईस अब बात कर लेते हैं भटा-फट से जिंक के लेवल के बारे में तो जिंक भी बाइस अब यहां पर आपार कि रुकने वाला नहीं है जिंक को तो है ना पकड़गे रधना है यहां पे लिका ना क्योन चिंग मनें बहुत सा फेस कर रहा है इस रेजिस्टेंस के ब्रेक आउट के बाद में अच्छा-क्षा-क्षा मोमेंट आपको नजगाएगा जो की 278 यानि की 278 तक के टार्गेट आपको इजली दिखा देगा और वंडे के टाइम फ्रेम पर देखते हैं फटापट से वंडे के टाइम फ्रेमर क्या सीन है एक्जेक्टली वो यह सीन जो मैंने आपको बोलाए नहीं यहाँ पर यहाँ पर रेजिस्टेंस कहां पर फेस करेगा चैनल की अपर ट्रेड लाइन के आसपास वो कहां पर है वो समझेगा यहाँ पर अच्छी खासी है कि आपको रिकावरी भी देखने को मिली है अगर मैं चैनल को अगर मैं चार्ट को थोड़ा जूम आउट करता हूं यहाँ पर मिडिल लाइन से आपको अच्छी खासी है कि देखने को मिली है जो की जिंक का जो प्राइज है कहां तक डॉमिनेट कर सकता है विए चैनल का ब्रेक आउट करता है न तो फिर आपको दोसो अठतर याने की 278 तक के भी टार्डेट आपको इसलिए दिखा सकता है यहां पर support level की बात कर लेते हैं अब support level क्या होने वाला है अगर हम यहाँ पर support level की बात करें तो अभी फिलाल में जो support बनाया है जिंक के अंदर something 257 याने की 257 एंड 256 का अच्छा खासा यहाँ पर support बन चुका है जिंक के अंदर तो इन ही support के according आप यहाँ पर upside का प्लान कर सकते हैं जो भी नया trade यहाँ पर बनाना चाहते हैं जिंक के अंदर किस तरह बनाएंगे यहाँ पर जब यहाँ पर breakout करता है 268 का breakout करने के साथ साथ sustain करता है तो फिर आप upside के लिए प्लान कर सकते हैं second entry कैसे होगे जिंक के अंदर या तो फिर यहाँ पर अलका सा retract करे यानि की 261 के आस पास आए फिर यहाँ से upside के लिए प्लान कर सकते हैं लुकिंग गूड लग रहा है जिंक मुझे यहाँ पर और अच्छी खासी रिकवरी भी यहाँ पर देखने को मिलेगी आने वाले दिनों है जिंक के अंदर तो चलिए गाई इसी के साथ में वीडियो क्लोज करता हूं आसा करता हूं उझे लेवल्स मैंने आपको बताएं सम बता है